गुड मॉर्निंग बच्चों, आपका मेरे साथ चैनल पे फिर से हार्दिक स्वागत है। बच्चों, कुछ कारणवश पहला हमारा वीडियो अधूरा रह गया, तो अभी हम इसे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो पहले प्रॉब्लम, एक एक प्रॉब्लम हमने पहले वीडियो में डिस्कस किया है, अभी हम दूसरा प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे। तो देखो बच्चों, अपने को प्रॉब्लम क्या है? In a bridge wave rectifier circuit the turns ratio of transformer used is fifteen is to one. क्या प्रॉब्लम दिया है? In a bridge rectifier circuit the turns ratio of the transformer used is fifteen is to one. The primary is connected to 230 volt 50 hertz main supply. The primary is connected to 230 volt 50 hertz main supply, full stop. Assuming that the, the ideal diodes are used. क्या दिया है? Assuming that the ideal diodes are used, find the DC voltage across the load and PIB rating of the diode. क्या फाइंड करना है? DC voltage यानी आउटपुट वोल्टेज फाइंड करना है और PIB rating find करना है। तो बच्चों ये प्रॉब्लम अपने कॉपी में कॉपी करो। तो बच्चों यहाँ पे दिया क्या है अपने को? यहाँ पे दिया है ट्रांसफार्मर का टर्न्स रेशियो। क्या दिया है? ट्रांसफार्मर का टर्न्स रेशियो, ठीक है। ये प्राइमरी वाइंडिंग है, ये सेकेंडरी वाइंडिंग, यानी number of turns of primary divided by number of turns of secondary, ये रेशियो कितना दिया है अपने को? फिफ्टीन इज टू वन, यानी fifteen divided by one, okay. उसी प्रकार हमको प्राइमरी वोल्टेज दिया है, कितना दिया है? टू थर्टी वोल्ट। इसके बाद इनपुट फ्रीक्वेंसी दी है फिफ्टी हर्ट्स, कितनी दी है? फिफ्टी हर्ट्स, ठीक है। ये हमारा हमें क्या दिया है? इनपुट फ्रीक्वेंसी। तो बच्चों सबसे पहले हम क्या निकालेंगे? ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी वोल्टेज। तो रेशियो क्या रहता है? Primary voltage divided by secondary voltage equals to होता है number of turns of primary divided by number of turns turns of secondary, ठीक है। ये एलेवेंथ में हमने फार्मूला पढ़ा था, आपको याद होगा। इसको क्या कहते हैं? ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर टर्न्स रेशियो। तो बच्चों हमें क्या निकालना है? वी एस। तो हम इसे क्या करेंगे? Cross multiply, V P multiplied N S equals to V S multiplied N P. क्या होता है? V S multiplied N P. Therefore V S equals to क्या होता है बच्चों? V P multiplied N S divided by N P. Now अभी हमें प्राइमरी वोल्टेज कितना दिया है? 230 वोल्ट, ठीक है। N S by N P यानी ये उल्टा हो जाएगा वन बाय फिफ्टीन। आप अगर इसको डिवाइड करोगे, डिवाइड करने के बाद ये वैल्यू मिलेगी हमको, कितनी वैल्यू मिलेगी? Fifteen point three three volt.
कितनी वैल्यू मिलती है? 15.33 वोल्ट। ये हमारा क्या है? सेकेंडरी वोल्टेज किसका? ट्रांसफार्मर का। इससे हमें क्या निकालना है? पीक वैल्यू। तो पीक वैल्यू कैसे निकालेंगे? वी एम इक्वल्स टू, ठीक है, ये वी एस को रूट टू से डिवाइड करेंगे, मतलब आ, इसको डिवाइड, इसको रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाइड वी एम करेंगे, तो इसकी वैल्यू रूट टू की क्या होती है? One point four one four. और वी एम का वैल्यू हमारे आया, हमारा आया है ये बच्चों कितना है? 15.33। आप इसे मल्टीप्लाई कीजिए, ठीक है। After multiplying we get the value 21.68 volt. तो हमारा पीक वोल्टेज कितना है? 21.68 वोल्ट। अब हमें क्या निकालना है? DC voltage across the load. तो वीडीसी कितना होता है बच्चों? VDC equals to full wave rectifier के लिए ट्वाइस वी एम अपॉन पाई। अब यहाँ पे हम वैल्यू रखेंगे टू इंटू वी एम की वैल्यू कितनी है? 21.68 और पाई की वैल्यू आपको पता है कितनी होती है? 3.14, ठीक है। आप अगर इसे कैलकुलेट करोगे तो कैलकुलेट करने के बाद यह आपको वैल्यू मिलेगी 13.8 वोल्ट। क्या वैल्यू मिलती है? 13.8 वोल्ट। यानी वोल्टेज अक्रॉस the load कितना हुआ? 13.8 वोल्ट। इसी प्रकार PIV rating for bridge wave rectifier क्या होता है आपको पता है, इसकी वैल्यू क्या रहती है? वीएम। और वीएम का वैल्यू है हमारे पास कितना वैल्यू है? 21.68 वोल्ट, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। तो इस प्रकार के बच्चों, तो बच्चों इस प्रकार के न्यूमेरिकल बोर्ड के अंदर पूछे जाते हैं, ठीक है। ओनली क्या चेंज होंगे? वैल्यू चेंज होगा, टर्न्स रेशियो चेंज होगा, ठीक है। इसके बाद लोड रेजिस्टेंस चेंज होगा, लेकिन फार्मूले वही लगेंगे, ठीक है। तो ऐसे प्रॉब्लम की आपको घर में और प्रैक्टिस करना है जो टेक्स्ट बुक में दी है, और मैं एक assignment half wave, full wave और ब्रिज वेव rectifier इसके विषय में बनाऊंगा, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे हमारा rectifier ये जो टॉपिक है ये कंप्लीट होता है। अब, अब हमारा अगला जो टॉपिक है वो है फिल्टर्स, यानी हमारा जो थर्ड ब्लॉक्स है क्या है? फिल्टर्स। तो फिल्टर क्या काम करता है, फिल्टर्स के क्या टाइप्स होते हैं, कौन सा फिल्टर कौन सी जगह यूज़ होता है, ये हम उस टॉपिक में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। फिल्टर कंप्लीट होने के बाद हम पढ़ेंगे अगला जो ब्लॉक है वोल्टेज रेगुलेटर, जिसमें हम तीन अलग-अलग प्रकार के वोल्टेज रेगुलेटर पढ़ेंगे। एक ट्रांजिस्टर का यूज़ करके वोल्टेज रेगुलेटर कैसे बनता है, जीनर डायोड का यूज़ करके वोल्टेज रेगुलेटर कैसे बनता है, इसके बाद आईसी का यूज़ करके वोल्टेज रेगुलेटर कैसे बनता है, ये पढ़ेंगे। ठीक है, तो जब हमारा वोल्टेज रेगुलेटर कंप्लीट हो जाएगा तो लगभग हम पावर सप्लाई का 90% पार्ट ख़त्म कर दिए, ख़त्म कर चुके होंगे। ठीक है, और फिर लास्ट का हमारा जो टॉपिक है वो टॉपिक है हमारा एसएमपीएस। ठीक है, एसएमपीएस भी एक रेगुलेटेड पावर सप्लाई ही होता है जो अक्सर कंप्यूटर्स में यूज़ होता है, इन्वर्टर्स में यूज़ होता है। तो ये टॉपिक आपको इस साल डिलीट किया है, फिर भी जानकारी के लिए आपको मैं ये पढ़ाने वाला हूँ। ठीक है, जिसके विषय में आपको क्या रहना चाहिए, जानकारी रहना चाहिए। ठीक है, हाँ, अभी अगर आप मेरे चैनल पे आप नए होंगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक मेरा ये वीडियो पहुंचाइए, जिससे कि मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियोस बना सकूं। ठीक है, thank you.